Hello friends, welcome to Trade Tools. आज हम देखने वाले कि हम कोटक से टोकन कैसे निकाल सकते हैं, क्योंकि टोकन के बिना हम ऑर्डर प्लेस नहीं कर सकते। जैसे आप एल आई ब्लू, ज़ीरोधा इन सब में देखेंगे तो जैसे नाम के अकॉर्डिंग ऑर्डर प्लेस हो जाता है। जैसे हमें H D F C bank में ऑर्डर लगाना है तो हम सीधा H D F C bank का नाम दे देंगे प्लेस ऑर्डर के फंक्शन में, तो हमारा ऑर्डर चला जाएगा। लेकिन कोटक में हमें टोकन चाहिए होता है, जिससे हमें ऑर्डर प्लेस करना है, उस सिंबल का पर्टिकुलर टोकन होता है, उससे हम ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। तो इक्विटी में क्या है कि टोकन कांस्टेंट रहता है, एक बार आपने अगर कोटक टर्मिनल से निकाल लिया तो भी आपका काम चल जाता है। लेकिन ऑप्शन में ऐसा नहीं है, क्योंकि ऑप्शन में हर वीक एक्सपायरी होती तो हर एक्सपायरी के बाद टोकन नया जनरेट होता है। तो इसके लिए अगर हम मैनुअल टोकन निकालें तो फिर एल्गो का मतलब ही क्या है। तो इसके लिए हम इसको फुली ऑटोमेट करने के लिए आज मैं आपको कोड बताने वाला हूँ कि पहले हम टोकन को कैसे निकालेंगे, फिर आगे का काम देखेंगे। तो ये देखिए, मैंने एक फ़ाइल बना रखा है कोटक का, इससे मैं कोटक हेल्पर वाइज जो मेरा एल्गो है तो मैंने फिर निफ्टी के लिए, निफ्टी के लिए और ये सब फंक्शन बना रखे हैं, जिससे मैं सारा काम करता हूँ। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ भी। सबसे पहले टोकन हम कैसे निकालेंगे। तो सबसे पहले हमें जो लाइब्रेरी चाहिए होगी वो मैंने इंपोर्ट कर लिया, आप देख सकते हैं डेट टाइम, रिक्वेस्ट और पांडा, और तीनों का हम एलियास बना लिया है डी टी, आर क्यू और पी डी से, ताकि हमें इतना बड़ा नहीं देना पड़े रिक्वेस्ट करते टाइम। तो अभी इसका जो यू आर एल है ये मैं पूरा का पूरा कॉपी करके ले लेता हूँ, फिर आपको लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करता हूँ। ये देखिए टुडे, इसमें क्या होता है कि हमें डेट देना होता है। जब भी हम ये डेटा डाउनलोड करेंगे पूरे इंस्ट्रूमेंट का, तो ये देखिए मैंने एफ एन ओ लिखा हुआ है, तो जब भी डेट डेटा डाउनलोड करते तो उसमें डेट देना होता है। लेकिन यदि हम आज का डेट देते तो आज तो क्या है मार्केट बंद है तो हमें डेटा मिलेगा नहीं। तो इसमें हम क्या करते हैं, एक दिन इसमें से माइनस कर देते हैं, मतलब कल की तारीख हमें मिल जाएगी। आज सात तारीख है, कल छः तारीख फ्राइडे था तो मार्केट ओपन था तो हमें मिल जाएगा। और ये इसका तो हमने एक स्ट्रिंग बना लिया है। अब इसका हमने डेट इसलिए बनाया है कि हम ये फाइल को डेट नाम से सेव कर लें। ठीक है फ्रेंड्स, इसको भी मैं हटा के यहाँ टुडे ही कर देता हूँ। चलो तो पहले मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ। ये यूआरएल है, यूआरएल आपको फाइल में मिल जाएगा पूरा का पूरा। इसमें हमने डेट दे दी है आज की। फिर हम क्या कर रहे हैं कि ये यहाँ पे मैं नाम बदल लेता हूँ, इसको मैंने डेटा कर दिया, रिक्वेस्ट को हमने आर क्यू से चेंज कर लिया है तो आर क्यू कर देते हैं। ये एक एच टी एम एल फॉर्मेट में मिलता है, तो मैंने इससे जैसे जेसन मिलता है तो हम डॉट जेसन करके इसको लोड करते हैं, वैसे ही मैंने टेक्स्ट करके इसको लोड कर लिया। तो ये हमें एक टी एक्स टी फाइल मिलेगी। फिर इससे हम क्या कर रहे हैं कि एक डेटा फाइल क्रिएट कर लेंगे। अभी मैं आपको दिखाऊं तो ये देखिए अपने पास सीज़न टोकन का जो ये फाइल है, पहले हम मैंने आपको बताया था चार दिन पहले का वो है। अभी हमारे पास डेटा का कोई ये फाइल नहीं है, तो हम data dot T x T और आज की डेट से उसको सेव कर लेंगे। तो आइए अभी इसको कॉल करते हैं, देखते हैं क्या होता है। हम डेटा दे देंगे क्योंकि हम इस फाइल को डेटा से सेव कर रहे हैं। तो ये देखिए हमारा data dot T x T छः तारीख के नाम से, क्योंकि हमें हमने एक प्रीवियस डे दिया था तो ये हमारा फाइल सेव हो गया है। अभी हम इसको रीड करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो रीड करने के लिए ये कोड है और अभी हमें इसमें फ़ाइल नेम देना पड़ेगा, तो फाइल नेम हमारा ये वाला है, जिस नाम से हमने सेव किया है उसी नाम से हम रीड करेंगे। तो ये क्या टेक्स्ट फाइल मिली तो इसको हमें सेपरेट करके एक डेटा फ्रेम क्रिएट करना है। तो इसके ये जो कॉलम नेम है, option type, exchange token, multiplier, ऐसे जितने भी नाम है वो सब मैंने यहाँ दे दिए हैं। अभी हम इसको लोड कर लेते हैं। तो ये देखिए हमें पूरा डीएफ मिल गया है। इसमें कितने एक लाख सत्रह हज़ार दो सौ अड़सठ सिंबल है टोटल। इसमें से अभी हमें ऑप्शन में काम करना है या कमोडिटी कमोडिटी में काम करना है, जिसके अकॉर्डिंग हम इसको फिल्टर कर लेंगे। तो मैं क्या है Nifty, bank Nifty, fin Nifty option में करता हूँ। तो मैंने इसको कैसे फ़िल्टर किया ये देख, लाइन बाय लाइन दिखाता चलता हूँ आपको। जैसे हमें निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों का चाहिए तो मैंने इसको क्या किया है, डीएफ का जो लोड साइज़ है वो इक्वल टू, क्योंकि ये स्ट्रिंग में है इसके लिए मैंने यहाँ स्ट्रिंग किया है 25 और लोड साइज़ 50, मतलब 25 और 50 का जो लोड साइज़ रहेगा वो हमें मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम क्या कर रहे हैं, इंस्ट्रूमेंट नेम में हम निफ्टी और बैंक निफ्टी से शॉर्ट कर देंगे, क्योंकि लोट साइज़ 25 और 50 किसी और का भी हो सकता है। ऐसे कहीं स्टॉक है उनका भी एफएनओ का लोट साइज़ 25 और 50 है। तो इसमें मिसमैच ना हो इसके लिए हमने इंस्ट्रूमेंट जो नेम है वो इक्वल बैंक निफ्टी और निफ्टी कर दिया है, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे एक्सपायरी के लिए हम क्या करेंगे। अभी हमें लेटेस्ट एक्सपायरी एक्सपायरी चाहिए होगा, तो एक्सपायरी एक स्ट्रिंग में है, इसके लिए हम पहले डेट टाइम में कन्वर्ट कर लिया है। डीएफ का जो एक्सपायरी है PD to date time DF expiry को हमने एक अपना डेट टाइम फॉर्मेट में कर लिया है पहले। फिर उस एक्सपायरी को एक, ये एक लेटेस्ट एक्सपायरी कैसे निकालना है वो मेथड है, तो ये भी आपकी हेल्प करेगा। किसी और ब्रोकर के साथ भी आप करते हैं तो भी आप ऐसे निकाल सकते हैं, चाहे ज़ीरोधा हो या कोई भी हो। ये हम आज का दिन ले ले लेंगे। ये मैं क्या कर देता हूँ, पूरा का पूरा ही कॉपी कर लेता हूँ। ये क्या किया, पहले हमने एक्सपायरी को एक लिस्ट में डाल दिया है, फिर हमने आज का दिन ले लिया है और एक लेमडा फंक्शन से इसको जो फेच कर रहे हैं कि जो इस एक्स, इस एक्सपायरी लिस्ट में आज के दिन से जो सबसे नज़दीक डेट है वो हमें चाहिए, मतलब हमारा जो लेटेस्ट एक्सपायरी होगा वो हमें मिल जाएगा। फिर हम इस करंट एक्सपायरी वेरिएबल में डाल लिया उस डेट को, फिर उस पूरी डीएफ को हम इस करंट एक्सपायरी से सॉर्ट कर लेंगे। उसके बाद हमें क्या चाहिए, सिर्फ डीएफ में से इतने जो कॉलम है strike, expiry, tick size, lot size, इन सब का हमें ज़रूरत नहीं, हमें जो जो चाहिए सिर्फ हम वही निकालेंगे। लोट चीज़ आप अगर स्टॉक ऑप्शन में करते हैं तो आप उसका लोट साइज़ भी ले सकते हैं, क्योंकि हर का लोट साइज़ अलग, जैसे इसका ये देखिए नेचुरल गैस का 1250 है, एमसीएक्स में कॉपर का 2500 है, फिर ये स्टॉक का जाइडस लाइफ का आप देखेंगे तो 1800 है। तो निफ्टी बैंक निफ्टी का हमें मालूम है कि 25 और 50 है, तो हम उसके अकॉर्डिंग सिर्फ हमें ये ये चाहिए, स्ट्राइक प्राइस चाहिए, इंस्ट्रूमेंट टोकन चाहिए, इंस्ट्रूमेंट नेम चाहिए और ऑप्शन टाइप चाहिए, सी है आर पी। अभी आप देखेंगे डीएफ में कितना रो है, एक लाख सत्रह हज़ार दो सौ अड़सठ और पंद्रह कॉलम है। और इसको फिल्टर करने के बाद ये देखिए एक दो तीन चार कॉलम हमने दिए, तो सिर्फ हमारे पास एक दो तीन चार कॉलम है और 540 रोज है खाली निफ्टी और बैंक निफ्टी की, ठीक है। तो अभी ये हमारे पास इजी हो गया। अभी बैंक निफ्टी का जो भी ये इकतीस पाँच सौ स्ट्राइक प्राइस का इंस्ट्रूमेंट टोकन ये है, इसका कॉल पुट कॉल है ये, तो अभी हमें इजी हो गया। अभी हम इसमें से फेच कैसे करेंगे वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये मैंने एक फंक्शन बना के रखा है।
अच्छा ये वाला ले लेते हैं हम पूरा का पूरा ही। अभी इसमें से कैसे देखिए मैंने क्या किया, ये जो डीएफ है उसमें फॉर लूप लगा दिया है। हम मैच करेंगे स्ट्राइक से कि स्ट्राइक के अकॉर्डिंग अपना ऑप्शन टाइप अगर कॉल और पुट है और इंस्ट्रूमेंट नेम अगर निफ्टी बैंक निफ्टी हम जो भी देंगे वो है, तो उसका हमें इंस्ट्रूमेंट टोकन मिल जाए, ठीक है। तो अभी हम कैसे देखेंगे, यहाँ पे देखिए कोटक डीएफ में हम डीएफ दे देंगे जो हमने डीएफ बनाया है। स्ट्राइक में हम जैसे निफ्टी का निकाल लें तो अठारह हज़ार दे देते हैं। सीपी में हमें कॉल चाहिए या पुट तो हम कॉल दे देते हैं और नेम में हम दे देते हैं निफ्टी। तो ये देखिए अठारह हज़ार की कॉल का जो टोकन है फोर एट नाइन फोर वन है, ठीक है। अभी आप ये ऑर्डर प्लेस करेंगे तो आप इसे वेरीफाई भी कर सकते हैं। आज तो मार्केट बंद है तो coder after market order allow नहीं करता है, तो हम इसे फायर नहीं कर कर रहे हैं, अदरवाइज आप देख सकते हैं। अभी हमें पुट का चाहिए तो हम इधर से पी दे देंगे। तो ये अभी ये तो हमने स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन ऐसे कर लिया कि हमें अठारह हज़ार का चाहिए, लेकिन आप अगर जैसे ATM OTM according to index जो चल रहा है वहाँ से आप लेना चाहें तो कैसे लेंगे। तो इसके लिए ये देखिए मैंने क्या किया, ये एक एटीएम का फंक्शन बना रखा है, ये स्ट्राइक, तो हम इसको दे देते हैं स्ट्राइक। एलटीपी, एलटीपी हम निकालेंगे कि जैसे अभी समझ लो चल रहा है अठारह हज़ार एक सौ बावन इंडेक्स का।